तो चलिए दोस्तों, ट्रेनिंग की एक और क्लास की हम लोग शुरुआत करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है बकरियों की जेर का ना गिरना। जेर आप लोग समझते होंगे, जब बकरी ब्याती है, ब्याने के बाद जो प्लेसेंटा होता है, ब्याने के बाद देखना एक झिल्ली होती है जिसके अंदर बच्चा रहता है, यदि वो नहीं गिरती है, बकरी कितनी देर में गिर जाती है? वो लगभग ढाई तीन घंटे में वो गिर जाती है, लेकिन नहीं गिरती है, समय ज्यादा हो जाता है, तो क्या हमको करना है, आसानी से वो जेर गिर जाए, वो प्लेसेंटा अलग हो जाए, उसके लिए हम क्या दे सकते हैं बकरी को। और कुछ देसी तरीके इसमें बताऊंगा, कुछ दवाइयां भी बताऊंगा। तो देखिए, टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। इस समय काफी बकरियां जो है ब्याह रही हैं, बकरियों की जेर किनकी अटकती है ये सारा चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा फोन कर लेते हैं। जिन लोगों को मैंने इलाज बताया था उनसे फीडबैक लेते हैं। और देखिए, बहुत सारे लोगों को मैं इलाज वगैरह बताता रहता हूं, कुछ लोगों को मैं बहुत समय देता हूं और समय देने के बावजूद वो इलाज नहीं करते हैं, बहुत अधिक गुस्सा आता है। चूंकि इतनी बीमार होने के बावजूद सही से इलाज नहीं करते हैं। ऐसे ही एक भाई हैं, देखिए उनको फोन आया था, विमल भाई इलाज बता दो, पाँच छः बकरी बीमार हैं। मैंने बताया, कल कल या परसों बताया था, पूरा सारी चीज़ उनको बताई, इसके बावजूद जो है उन्होंने इलाज नहीं किया। हेलो, हाँ हेलो, कहाँ से बोल रहे हैं भाई?
हेलो सर। हेलो। मैं तो बोल रहा हूँ सर बलरामपुर जिला से सनावल से।
बल बलरामपुर जिला से। कहाँ पे फार्म होगा आपका?
सनावल पे है सर।
अच्छा, कितनी बकरी बीमार हैं?
अभी तो दस है सर।
दस बकरी बीमार हैं। हमसे इलाज कब पूछे थे आप?
हाँ। पहले तो वही मलसियम और अथी चलाए थे सर वो
इलाज कब पूछे थे ये बताओ? कल पूछे थे, परसों पूछे थे?
परसों।
परसों पूछे थे और इसके बाद फोन करना भूल गए विमल भाई को, हैं? दवा नहीं, दवा मिली थी?
नहीं तो कल नहीं आपके पास कल फ़ोन किया था सर।
कल फोन किया था, इसके बाद बताए क्यों नहीं? दवा लेने गए थे?
दवा लेने गए थे तो दवा नहीं मिला बोला था शाम को कि अथी लेके आएँगे तो मंगा दे रहे हैं तो मंगाया नहीं वो आदमी।
मंगाया नहीं, इसलिए तुमने हमारे पास फ़ोन नहीं किया। हमसे बताते, उसका सब्स्टिट्यूट बताते, दूसरी दवा बताते, दूसरे मेडिकल स्टोर जाते। दस बकरी बीमार हैं और वो कोई नहीं बचेंगी यदि इलाज नहीं कराए प्रॉपर ढंग से जो मैंने बताया था। आप बहुत नुकसान आपका होएगा।
बताइए ना सर।
जो दवा बताए थे दूसरे दू,
सुनिए ना बताइए ना जो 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 होगा बता दीजिए मैं कर लूँगा।
दूसरे मेडिकल स्टोर नहीं जा सकते थे तुम, ये बताओ।
दूसरे मेडिकल है ही नहीं है सर यहाँ पर है ही नहीं है फिर है रामानुजगंज में है फिर अंबिकापुर से ही
अरे यार, दस पंद्रह किलोमीटर, बीस किलोमीटर, पच्चीस किलोमीटर, तीस किलोमीटर कहीं तुमको मेडिकल स्टोर नहीं है, दवा कहीं नहीं मिलती है।
मैं चला गया था चरागे पर सर लेकर के, उस समय फ़ोन किए थे आपके पास।
तो ऐसे करते रहोगे। अब ये बताओ कितनी बकरी पोंक रही हैं?
चालीस है सर रहने के लिए तो दस मतलब बीमार है।
हाँ बक बकरी चालीस रखे हो, दस ठो बीमार हैं, हैं?
जी।
बलरामपुर जिले से आप बोल रहे हो।
तो
देखो मैंने जो दवाएं बताई हैं उनको बिल्कुल खरीद के लाओ, जाके कहीं से लाओ। हाँ, डॉक्टर के चक्कर में रहोगे बकरी नहीं बचेंगी, ठीक है। बहुत बीमारी इस समय चल रही है, बहुत लोगों का मैंने सही किया है।
उसमें अथी है सर, कहना चाहिए कि टेम्परेचर आज वो बोले थे नापने के लिए, टेम्परेचर एक सौ छः है।
अरे टेम्परेचर एक सौ छः है, वायरल बीमारी है, बताया। देखे वो वीडियो पूरा निमोनिया वाला बताया था, वायरल बीमारी में टेम्परेचर हाई रहता है।
हाँ वो वो उसमें पूरा नाक में बाहर है, मुंह में पानी नहीं आना चालू कर दिया है।
अरे यार ये ऐसे नहीं सही होगा जो देसी देसी तरीके के चक्कर में पड़े हो।
और आँख में आँख में भी कीचड़ है सर।
अरे हाँ मैं समझ मैं समझ गया, उसका मैंने दवा बताई थी, दवा खरीद के लाओ जाके और मेरे पास फ़ोन करना, और मेडिकल स्टोर जाओ वहाँ पे मेरी बात कराना, जो दवा नहीं मिल रही है, ठीक है, मैं उसका सब्सटीट्यूट बताऊंगा, ठीक।
जी सर।
आपको करना है, बकरी सही करना है तो इलाज करना है, ठीक है। मैं बहुत समय आपको दिया था लेकिन आप प्रॉपर कर ही नहीं पाए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, उसमें दवा नहीं ला पाए। जाओ उसको कहीं दूर से मेडिकल स्टोर से खरीद के लाओ जाके, देसी तरीकों से नहीं सही होंगी, कोई भी उसमें जो नुक्खा उक्खा ये अपनाते हो कुछ भी काम नहीं करेगा, ये समझ लो,
कभी वही दो चीज में है सर, पाउडर एक तो नहीं है और नेक्रोआ करके है एक्स करके।
ठीक है। जितना भी तुम्हारा जितने दवाएं मिल गई उतना मेरे पास पिक्चर व्हाट्सएप में कर देना। मैं अभी एक वीडियो शूट कर रहा हूँ, थोड़ी देर बाद आपको पास फ़ोन करूँगा वीडियो शूट करने के बाद, ठीक है।
जी जी।
ठीक। तो देखिए ये एक भैया हैं, कल परसों इलाज पूछे थे लेकिन इलाज नहीं किए। उस दिन भी मैंने एक आ, बहन जी के पास फ़ोन लगाया था, उन्होंने क्या कहा था कि दवा बता देना, वीडियो के बाद मैंने बताया, कहा था रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। कितनी बीमार थी बकरियां? छः। आज उनके पास फ़ोन करते हैं, बकरी सारी चीज़ें दिखाने का पर्पज़ ये है कि देखिए बकरी बहुत अधिक बीमार हैं तो इलाज जो है काम करता है, आपको तरीका समझना होगा, ठीक है।
ये सही हुई कि नहीं?
ये जो ट्रेनिंग, हेलो,
हाँ भैया।
कह रहे हैं आपकी बकरी सही हो गई?
बकरी हमारी अब तो सही है।
कितनी बीमार थी?
अब बीमार पर कोई उनको वो सर्दी जुकाम था और वो पोंक रही थी।
अरे हाँ सर्दी जुकाम था, पोंक रही थी, हमने कुछ दवा बताई थी, उसके बाद आराम हुआ है, पहले हो गया था।
ना ना दवा से हुआ पहले कहाँ हो जाएगा।
जो इंजेक्शन बताए थे सारी चीज़ें दवा ट्रीटमेंट किए हो,
हाँ पूरा किया है वो।
उससे लाभ मिला है कि नहीं मिला है?
बहुत अच्छा लाभ मिला उससे।
आप
एक बकरा पर जरूर टमाटोल है वो ना पोंकना बंद कर रहा है ना उसके मुंह में छाले खत्म हो रहे हैं।
तो आपने हमको बताया दोबारा कि ऐसा ऐसा समस्या है,
हम हम घर पे ही नहीं, हम तो बाहर डॉक्टर साहब रहते हैं ज्यादातर।
तो जो
हमें खेतों ही के काम से फुर्सत नहीं मिल पाती है, हम अपनी खेती बैठे हुए हैं।
तो तो जो उस दिन फ़ोन किए थी वो आपकी वाइफ थी?
हमारे बात तो खत्म हो चुकी है, आज लड़की हैं।
नहीं तो वो लड़की आपकी बेटी थी जो बहन जी फ़ोन की, जो उस दिन बात हुई थी वो कौन थी?
हैं? बिटिया थी हमारी ना।
अच्छा बेटियां हैं आपकी, उनसे बोल देना यदि एक एक बकरा नहीं, बाकी सब आराम हो गया है।
हम्म। आवाज कट रही है डॉक्टर साहब।
कह रहे हैं बाकी आराम हो गया है आपको, बकरी बाकी बकरी।
हाँ, और बाकियों को बाकियों को तो आराम है। एक बकरा वो जो है ज्यादा ही ढीला है, उसका ना तो पोंकना बंद हो रहा है और मुंह में छाले तो उनके होंठों में कीड़े बन गए थे, जो कीड़ों के लिए उन्होंने एक वो आए, वो बीटा कौन सा आता है कीड़ों वाली, जुओं वाली आती है, तो वो शीशी लाई थी बिटिया मेडिकल से, तो फिर वो डाली, उसे कीड़े तो खत्म हो गए, जख्म भी भरने लगा, लेकिन पोंकना नहीं बंद कर रहा है।
हम्म अच्छा, उनको बताना चाहिए। मैं कल या परसों उनका फ़ोन आया था तो उन्होंने थोड़ा सा ट्रीटमेंट अलग किया है, जो मैंने बताया था वो नहीं किया था। हाँ एक इंजेक्शन
नहीं नहीं, हमें ये नहीं मालूम है, जो आपने बताया वो ही किया होगा, और बच्चे तो कुछ जानते ही नहीं है ना।
नहीं नहीं वो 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 नहीं, देखो समझने में उनको फेर हो गया था। जो दस्त नहीं कर रहा है उसमें एक इंजेक्शन मैं और लगवाता हूँ, वो इंजेक्शन उसको नहीं दिया गया, इस वजह से वो नहीं बंद हुआ। बाकी कितनी बीमार थी आपकी बकरी?
बकरी पांच थी यानी छह।
छः बीमार थी, छः में पाँच सही हैं, और इससे पहले नहीं सही हो रही थी।
हम्म।
डॉक्टर को किसी को दिखाए थे ना?
ना दिखाया किसी को नहीं था हमने।
अच्छा, सही नहीं हो रही थी।
सही बिना दवा के डॉक्टर साहब कैसे सही हो जाएंगी।
अच्छा अच्छा, चलो आराम है, उतना ही पूछना था मुझे। ठीक है,
हाँ आराम है डॉक्टर साहब।
ठीक ठीक ठीक।
अब कमी बेशी रहेगी तो आपसे संपर्क कर लेंगे हम।
नहीं नहीं, कमी बेसी है। देखो ये जो मैं इस बार बता दूंगा सारा चीज़ आपका सही करा दूंगा, ठीक है।
जी।
इसके बाद मुझे मेरे पास बार बार फ़ोन नहीं करना है, हैं?
ठीक है डॉक्टर साहब, ठीक है।
हाँ एक दो बार मैं बता दूंगा, क्योंकि कंटिन्यू मैं हेल्प नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। बहुत फ़ोन आते हैं, बहुत फ़ोन आते हैं, किसका किसका सारा दिन लगे रहेंगे।
जी जी जी। जी जी।
उसके लिए मैं मेम मेंबरशिप लेता हूँ, यदि पर्सनल जुड़ना है तो मेंबरशिप वगैरह लेता हूँ, हैं।
नहीं नहीं नहीं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया साहब, आपका मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपका एहसानमंद हूँ, आपसे बहुत मैं खुश हूँ कि हमारी बकरियां आपकी बदौलत आज जिंदा हैं, वरना पता नहीं क्या से क्या हो जाता।
आप बोल कहाँ से रहे थे, कहाँ से बात कर रहे थे?
हम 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 साहब ये कायमगंज तहसील पड़ती डिस्ट्रिक्ट फर्रुखाबाद में।
डिस्ट्रिक्ट फर्रुखाबाद से। ऐसा लगता है लोगों को लगा करता है कि विमल भाई ये ऐसे ही वीडियो बनाते हैं, लोगों को समझा देते हैं, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
आप मैं यहाँ पे वीडियो शूट कर रहा हूँ, आपको ये वीडियो देखने को मिलेगा, ठीक है। जो जानकारी मैंने यहाँ पे बोला है सबके सामने बोला है, ऐसा नहीं है कि मैं कोई छुप के दूसरी चीज़ बोलता हूँ और सामने दूसरी चीज़ बोलता हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी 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 जी।
ऐसा तो नहीं है मैंने आपसे कोई पैसा लिया है, चार्ज लिया है।
ना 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 ऐसा कुछ नहीं।
कोई भी।
बाकी एक एक डॉक्टर हमारे यहाँ जो है बकरियों ही गाय भैंस का ही है, तो उससे हमने जब इंजेक्शन लगाया वो हमसे रुष्ट हो गया, बोला क्या कि तुमने इधर उधर से दवा ले रहे, किनसे ले रहे, किसने बताएंगे, हमारी बाली चलाते जल्दी ठीक हो जाती है, हमने आपसे हम संपर्क इसलिए बनाया कि ये इंजेक्शन लगा दो, बाकी हमारी बकरियां कैसे ठीक होंगी, कब ठीक होंगी, ये हम आपसे नहीं बात कर रहे हैं, हमारी बकरियों को इंजेक्शन बस लगा दीजिए आप।
हम्म। वही जो
तो लगा गया, पचास पचास रुपए ले गया इंजेक्शन लगवाए के।
उसी चीज़ में मैं नाराज़ हो गया था। आपकी बिटिया ने फ़ोन किया था, बहन ने फ़ोन किया था, तो उन्होंने बताया था, उसने एक इंजेक्शन उसमें बंद करवा दिया कि ये नहीं देना है वो।
जी हाँ भाई डॉक्टर से बात आपकी करवाई होगी बिटिया ने हमारी ने।
हाँ, वो उसने वो इंजेक्शन नहीं लगाया, इसलिए वो बकरे के दस्त नहीं बंद हुए। यदि वो ट्रीटमेंट करवाता, मैंने उनको बोला था कि ये ट्रीटमेंट करना है, तो कहे डॉक्टर मना कर रहे हैं, और मेरे इलाज से सही हुआ।
हम्म हम्म
यदि उनसे करवाते तो करते ही रहते, कोई भी आराम नहीं मिलता।
हाँ नहीं मिलता, वो ठग्गा है भाई साहब, ठग्गा है वो।
हम बता तो रहे हैं, डॉक्टर जो इलाज करने आता है वो छत्तीस इंजेक्शन इसलिए लगाता है ताकि उसका पैसा बन जाए, जितने इंजेक्शन लगाएगा उतना पैसा।
बस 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 बस।
अब केवल इंजेक्शन लगाने का एक बकरी का पचास रुपये आपसे लिया है।
हाँ बस यही तो है, वो पैसे चाहते हैं, पैसे तो फ्री के ऐंठते रहते हैं और बकरियों को कोई फायदा नहीं होता। मैंने पहले एक बार हमारी बकरियां बीमार पड़ी थी, इससे हमने ट्रीटमेंट चलवाया था, तो करीब पंद्रह दिन तक ये लगातार ट्रीटमेंट करता रहा बकरियों पे हमारे किसी तरीके का मतलब एकदम असर ऐसा नहीं हुआ, बस धीरे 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 करके सही हुई, जबकि दो या तीन मर भी गई तो उनमें से के बाद जो बच गई वो अपने आप सही हुई है। इनकी दवा भी चलती रही, लेकिन अब हम ये नहीं कह सकते कि इन्हीं की दवा ठीक हुई या मालिक ने ठीक करी।
अब हमारे इलाज से बताओ तुरंत आराम हुआ एक डोज के बाद।
हाँ तुरंत तुरंत आराम।
हाँ, तो अब ये मैं कह रहा था कि जो एक बकरे के दस्त नहीं बंद हुए उसके भी बंद हो जाएंगे, वो भी सही हो जाएगा। लेकिन मैं उसका ट्रीटमेंट बता दूंगा, आप व्हाट्सएप वगैरह कर दीजिएगा उसका क्या करना है, नहीं तो वो नहीं बचेगा। ठीक है।
हाँ बहुत कमजोर हो गया साहब, बहुत ज्यादा कमजोर हो चुका है।
अरे तो जब करे नहीं वो म, वो इसीलिए मना करा दिया कि ये इंजेक्शन नहीं लगाना, वो इसलिए वो सोचते हैं कि कुछ ना सही हो, रुपया बने, किसी न किसी तरह से आपको बहका दिया, नहीं पूरा आराम हुआ हो।
ना उसने ये कहा, उसने ये कहा क्या कि ये इतना कमजोर है, ये डोज ले झेल नहीं पाएगा, ये खत्म हो जाएगा, इसलिए ऐसे वैसे को जो है दवा पिलाओ या गोली खिलाओ, इंजेक्शन नहीं लगवाओ।
अरे तो वो ऐसे मर जाएगा जब उसका इलाज नहीं करोगे।
ना ये कह रहा दवा खिलाओ इसको, सिरप मंगा लो वो पिलाओ। तो हमने कहा वो न्यूरोकाइंड जो नहीं था इंजेक्शन जो आपने लिखा था, तो न्यूरोकाइंड बताया सिरप ले लो वो पिला दो, ये न्यूरोकाइंड झेल नहीं पाएगा।
अच्छा। हम्म। अच्छा, चलो आगे उसका देखो, यदि थर्मामीटर आपके पास है एक बार टेम्परेचर लेके मुझे बताना।
तो हमने कहा चलो
मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद मैं आपके पास आ, मेरे पास फ़ोन कर लेना है, मैसेज कर देना, आपको मैं बता दूंगा।
जी
लेकिन बस हाँ, लेकिन कंटिन्यू हेल्प नहीं कर पाऊंगा।
ठीक ठीक।
यदि bakri palan करते हैं, फार्म करते हैं, तो मैं मतलब सब सब समय नहीं दे सकता हूँ, है इसके लिए मैं मेंबरशिप वगैरह ले लेता हूँ।
देखिए सर, सर ऐसा है,
हाँ।
कि मैं साहब ना तो फार्म किए हुए हूँ, मैं तो एक मामूली सा किसान और वो भी विकलांग हूँ।
अच्छा अच्छा, चलो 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 ठीक है, फिर आपको कोई भी चार्ज नहीं लेना है, जो समस्या आती है वो बता देना, ठीक है। जितने भी देखो,
हाँ मैं एक किसान आदमी साहब, बस चार से दस बकरियां अपनी पाल लेते हैं, बच्चों के गुजर बसर होती रहती है और कुछ नहीं है साहब।
बिल्कुल बिल्कुल, आप आपको मेंबरशिप नहीं लेनी है, ठीक है। देखो जितने भी विकलांग हैं उनसे मैंने किसी से एक पैसा नहीं लिया, एक चार्ज नहीं लिया है।
जी
एक हमारे बिहार से संजीव भाई भी हैं, उन्होंने मेंबरशिप के लिए बोला था, मैंने कहा आपको नहीं लेना है।
जी।
जो
नहीं आप साहब बहुत धन्य हैं, आप महाप्रभु बन गए साहब हमारे लिए। आपने जो भी ट्रीटमेंट दिया उससे हमें काफी राहत मिली। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ साहब।
ठीक है भाई जी, देखो कोई समस्या आती है आप पूछ लेना, ठीक है। कोई आपसे चार्ज नहीं लेना, मैं चार्ज उनसे लेता हूँ जो बकरियाँ जिनके पास ज़्यादा हैं, फार्म करते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, उनसे पैसा लेता हूँ, ठीक है भाई।
जी साहब जी। ठीक है ठीक है।
ठीक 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 है।
ठीक भाईजान।
तो ये थी इन, इनसे बात हुई थी। और ढेरों एग्जाम्पल हैं। एक भाई ने कमेंट किया था कि विमल भाई ये तुम इनको सिखा देते हो, इनको बता देते हो कि ऐसा ऐसा बोलना है। भैया एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ मैं, हैं, रियल में लाभ हुआ है, रियल दिल की आवाज़ अलग से समझ में आती है, लोग दुआएं देते हैं, ठीक है। पैसा लेता हूँ तो बहुत अधिक नहीं लेता हूँ। बहुत सारे भाइयों के मन में होगा विमल भाई पैसे के लिए बोल दिया, यार पाँच सौ रुपये कोई वैल्यू रखती है? एक साल बताता हूँ कितना क्या सीखोगे, और सिर्फ उनसे कहता हूँ जो फार्म किए हुए, और एक दो बकरी वालों से मैं मेंबरशिप वगैरह नहीं लेता हूँ, हाँ, लेकिन परेशान सबसे ज़्यादा वही करते हैं। तो देखिए जिनके पास एक दो बकरी हैं वो ये मैं ट्रेनिंग के वीडियो फ्री दे रहा हूँ, सीख लो, इतना अच्छा ट्रेनिंग आपको कहीं नहीं मिलेगा, इस चीज़ की गारंटी। और जहाँ से सात आठ हज़ार रुपया फूंक के आओगे कुछ नहीं कर पाओगे जिस दिन अपनी की बकरी बीमार होगी। प्रैक्टिकल तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल काम करो, हेल्प मैं करता रहूँगा एक साल तक, आपको इस लाइन में बेटर बना दूंगा, बहुत कुछ सिखा दूंगा यदि मेंबरशिप वगैरह लेते हो, फार्म करते हो तो। अब किसके पास, नेपाल वाले भैया का उनका सही हो गया है, लेकिन उनके व्हाट्सएप थ्रू ही कर सकते हैं। कल उनका फ़ोन आया था, कहे विमल भाई मैं भी मेंबरशिप लूँगा, लेकिन वहाँ से वो पैसे नहीं भेज सकते हैं, बोले इंडिया बॉर्डर आके डालूंगा, क्योंकि उनको भी इतना आराम मिला है। और देखो एक लोगों को और फ़ोन लगाता हूँ, आराम मिलता है कि नहीं। अभी एक भाई को बोला है इंजेक्शन लाने के लिए, उनकी भी काफ़ी बकरियां जो है बीमार हैं, अभी लगाते हैं। इतने एग्जाम्पल हैं, कितने लोगों से मैं एक्टिंग करवा लूँगा, ठीक है। लोग का <laughs> एक कमेंट आया था मुझे, वो बहुत वो लगा था कि मतलब किसी के बारे में कुछ जानते नहीं, बस लिखने भर से मतलब है। जैसा इन्होंने मेंबरशिप अभी ली है हाल ही में, देखना मेंबरशिप कौन लेता है, जो फार्म कर रहा है, समस्या आई मेरे उससे लाभ मिला, शायद नहीं उठाएंगे, उठाते हैं देखते हैं। हेलो
जी सर नमस्ते।
नमस्कार, बताएं प्रिंस भाई,
जी सर।
ये बताओ बकरी ठीक हुई?
हाँ सर बिल्कुल।
कितनी बीमार थी?
सर चार बकरियां मेरी जो है बीमार थी लमसम सर बारह बकरियां मेरी बीमार थी, जिसमें से पांच मेरी जो है कैजुअलिटी हो गई थी सर।
अब अच्छा ये बताओ, कैजुअल्टी पहले हुई थी मेरे इलाज से पहले या मेरे इलाज के बाद?
सर आपके इलाज से पहले जब आपसे इलाज हमने किया तो फर्स्ट डोज में मेरे सारी बकरियां जो है सब ठीक हो गई।
एक ही डो एक ही डोज में आराम मिल गया था कि नहीं?
एक ही डोज में। जी सर, जी सर, जी सर, एक ही डोज।
और इससे पहले कैजुअल्टी हुई तो डॉक्टर जो है इलाज करके जा रहा था तब कैजुअल्टी हुई है।
जी सर।
हम्म, तो लाभ हुआ कि नहीं?
सर बिल्कुल लाभ हुआ है।
मैं भी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ।
एक ही डोज में जैसे मेरी जितना हम परेशान थे तकरीबन जो है दस दिन से बहुत ज़्यादा ही परेशान थे, कैजुअलिटी हो रही थी, हम डॉक्टर को बुला बुला के ट्रीटमेंट करा रहे थे, लेकिन उनसे कोई हमें लाभ नहीं मिला था सर।
और पांच बकरी मर गई हैं।
लेकिन जब जब हम जब हमने आपसे बात की, फिर आपने जो ट्रीटमेंट बताया सेम उसी ट्रीटमेंट के हिसाब से मैं जब चला तो फर्स्ट डोज में मुझे रिजल्ट उसका मिल गया था।
अच्छा, पहले डोज से आराम मिल गया। आपके पास कितनी बकरी है? पहले ये बताओ प्रिंस, बोल कहाँ से रहे हो?
सर गोरखपुर से बोल रहे हैं।
गोरखपुर में कहाँ पे है तुम्हारा फार्म?
जी सर, ये गोरखपुर जिले में आता है, ये हमारा ये पड़ जाता है मुजरी महाराजगंज जिला।
अच्छा, लोग यार बिल्कुल कंटिन्यू फ़ोन किए रहते हैं। अच्छा, महाराजगंज के पास फार्म पड़ता है।
जी।
कितनी बकरी हैं आपके पास?
हेलो।
कह रहे हैं कितनी बकरियां हैं आपके पास? आवाज़ नहीं आ रही मेरी?
हमारे सर आवाज़ थोड़ी सी कट रही थी।
हाँ, ये नेटवर्क यहाँ इशू रहता है। कह रहे हैं कितनी बकरियां हैं आपके पास?
जी जी। सर टोटल इस समय हमारे पास जो दोनों मिला के पैंतीस बकरियां हैं सर।
पैंतीस बकरियां एक ज...
और मेमने जो है, जी मेमने मेमने जो है वो अलग है, उनको भी काउंटिंग मैंने नहीं किया।
अच्छा अच्छा, आपके पास दो वैरायटी है, मतलब दो ब्रीड है, एक है बर्बरी की, ऐसा ही तो?
जी सर।
और जो भी जो बीमार थी वो देसी बकरियां बीमार थी हैं, ऐसा ही आपने बताया था।
जी। जी सर, देसी बकरी थी और देसी में सर ये देसी में सर जब मैंने डॉक्टर को बुलाया तो उन्होंने बताया पीपीआर है, तो पीपीआर का उन्होंने जो है वैक्सीन लगाया था, तो फिर भी हमसे वो कंट्रोल नहीं हो पाया था।
हम्म। हम्म।
लेकिन सर जब आपने बताया जिस हिसाब से उस हिसाब से ऑटोमेटिक कैजुअलिटी तो मेरी ऑटोमेटिक छूट गई।
हम्म।
और जो मेरे जानवर जो ज़्यादा लूज थे सर, जो ज़्यादा जानवर मेरे लूज थे, एकदम उठ ही नहीं पा रहे थे, चल ही नहीं पा रहे थे, लेकिन जो आपने जैसा बताया मैंने वैसे ही किया और उसी के दो घंटे के बाद मुझे वो रिजल्ट मिल गया।
हम्म।
टेम्परेचर तुरंत नॉर्मल हो गया।
अच्छा,
टेम्परेचर भी मेरा आता था लगभग जो है मान के एक सौ छः एक सौ सात टेम्परेचर आता था।
चलिए आराम मिल गई, यही मुझे लोगों को बताना था। एक चीज़ ये बताओ, कभी मन में ऐसा तो नहीं है विमल भाई ने आपसे पाँच सौ रुपये लिए हैं, कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा ज़्यादा ले लिए?
जी सर, जी।
नहीं सर, नहीं सर, अगर हमने अगर पाँच सौ रुपया दिया भी है तो ये यानी कि हमको लाभ कम से कम उसका जो लाखों का लाभ हो रहा है।
केवल शुरुआत में हुआ है।
अभी हम फर्स्ट टाइम किसी भी डॉक्टर को हम बुलाते हैं तो मैक्सिमम चार्ज उसका जो है एक हजार से लेके पंद्रह सौ रुपये उसका पड़ जाता है, खाली उसको बुलाने का।
और मैं पूरे साल भर पूरे साल भर <laughs> बताऊंगा वो अलग से है।
अब बाकी जो अब वो जो मेडिसिन वगैरह वो लगाएगा वो तो अलग सर।
चलिए लाभ हो गया उतना बहुत है। और बाकी मैंने जो कहा था कि उनको अलग रखना, वो अभी तो ऐसा प्रोसेस चल ही रहा होगा, जो आपकी अच्छी बकरियां वो अलग होंगी।
जी जी बिल्कुल सर, मेरी बकरियां बिल्कुल स्वस्थ हैं, अच्छी है। आपके बताए हुए तरीके से हम चल रहे हैं और अभी तक मतलब हमको इतना टेंशन भी उधर नहीं लगा हुआ है सर कि हमारे बकरियों में ये हुआ है वो हुआ है।
अच्छा चलिए ला
जैसे पहले स्थिति थी बकरियों की, अब वैसी स्थिति नहीं है, बिल्कुल फ्रेश है और चराई पे भी जा रही है, आराम से चल रही है, फिर शाम को चराई से वापस भी आ जा रही है। पहले तो ये सीन था, आज से एक हफ्ता पहले सीन तो ये सर था कि बकरियां उठा उठा के जो है वो कंडीशन आ गया था कि बकरियों को उठा के बाड़े से बाहर करना पड़ता था।
चल। <laughs>
लेकिन जब से मैंने सर आपके बताए हुए ट्रीटमेंट किया, उस हिसाब से तो मेरे इस समय सारी जानवर फर्स्ट क्लास है सर।
अच्छा, उठा उठा के जब रखते होगे तो दिमाग तो खराब ही हो ही गया होगा बकरी पालन में, कहाँ आके फंस गए।
अरे सर एकदम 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 सर, एकदम समझिए कि सर एकदम डिस्टर्ब हो गया था, हमको समझ नहीं आ रहा सर क्या करें।
<laughs> कहाँ फंस गए आके काम में है।
<laughs> लेकिन वो तो वो तो आपका शुक्रिया, वो तो आपका शुक्रिया, बहुत जो है मेहरबानी, कम से कम इतना हमको आपने बताया कि हम उसको स्ट्रगल कर लिए।
इसीलिए कहता हूँ देखो बैक में देखो कोई बहुत सारे लोग हैं इसे, एक भाई और हैं फार्म ही बंद करने जा रहे थे, तो उनको भी सारी चीज़ बताई आज की डेट में बड़े बड़ी।
लग रहा सर आपसे मुलाकात हुआ, आपसे बात एक दफा हुई नहीं थी, इसी वजह से उनका ये कंडीशन था।
हम्म नहीं ये था, मैंने कहा बता देता हूँ लोगों को, दिखा देता हूँ, एक्चुअल में लाभ होता है। जो आदमी बहुत दिनों से काम कर रहा है उससे जुड़ते हैं तो लाभ होता है, ऐसा नहीं है।
जी जी
लेकिन हेल्प करने वाला होना चाहिए ना। जब आपकी बकरी बीमार हुई तब मैंने हेल्प किया, तब बताया, तब फ़ोन उठाया, तब किया।
जी।
हाँ, अब इतना ज़्यादा फ़ोन आता है, जैसे अभी तीन बार फ़ोन आ चुका जब से मैं वो कर रहा हूँ, तीन बार फ़ोन आ गया है। तो कितने लोगों का फ़ोन उठाइएगा, ये भी होता है। तो वही होता है, ज़्यादातर प्रेफरेंस उसी को देते हैं जो मेंबरशिप वगैरह ले रखे हैं।
हाँ ये तो है सर। अब मेंबरशिप भी जो है, मेंबरशिप भी बहुत ज्यादा चार्जेस है नहीं सर।
चलिए ठीक।
ये तो समझिए कि आदमी ये, आप जो भी बिल्कुल निःशुल्क है।
हाँ एक भाई
आप जैसे अपना फोन रिचार्ज, अगर आप अपना फोन रिचार्ज करते हैं तो उससे आप माने कि आपने तो केवल एक, एक थ्री मंथ का जो आपने डाटा डाला हुआ है और उससे आपको लाभ कितना हो रहा है।
वो तो मेरा ही डायलॉग मार दिया, मैंने बोर्ड में एक बार बताया था ऐसा।
और जी जी बताया था सर, सर आपने, मैंने उसको देखा नहीं था,
<laughs> अच्छा अच्छा, मैंने एक बार, चलो चलो कोई नहीं।
उसके लिए हम सॉरी बोल रहे हैं।
और इतना ही पूछना था, आराम है तो बहुत अच्छा है, चलो आपको आराम मिला।
जी
और लोगों को लगाते हैं फ़ोन है।
जी।
चलिए और आप लोगों को दिखाएं, हाँ जो एक कह रहे थे, देख लो कितने, आज का वीडियो इसी में शूट कर देता हूँ। अभी देखना ये बैंक में है, कितनी बकरी बीमार थी अभी बताएंगे, चालीस है कि पचास है कि साठ।
Person you have called is speaking to someone else. You can wait or call again later.
चलो बात हो रही है नहीं। हेलो
हाँ सर।
नमस्कार देव भाई,
नमस्कार सर।
वीडियो शूट कर रहे थे, पूछ रहे हैं आप कहाँ से हो,
मैं बिहार से हूँ सर।
बिहार में कहाँ से हैं,
बिहार में बांका जिला का रहने वाला हूँ सर।
कितनी बक कितनी कितनी बकरी हैं आपके पास, कितनी बकरी हैं आपके पास?
मेरे पास थर्टी के अप्रॉक्स है सर।
थर्टी अप्रोक्स है। बैंक में हो गई इस समय?
जी जी बैंक में।
हाँ, इसीलिए थोड़ा सा थोड़ा सा समय लेंगे बस। ये बताओ, हमने हमसे जब जुड़े तो आराम मिला है बकरियों में कि नहीं?
बिल्कुल मिला है सर। डेफिनेटली मैंने जैसा आपने बताया था वैसा ही मैंने किया।
हम्म।
एक बकरी को भले नहीं बचा पाया क्योंकि सर वो उसका कंडीशन कुछ ज़्यादा ही खराब हो गया था।
हम्म। हम्म।
तो जिसका खराब हो गया था तो सर तो उसको सुधारना तो इतना पॉसिबल है नहीं, तो वो तो भले डेथ हो गई, लेकिन बाकियों में जो है जैसे कि नाक में उसके गंदगी आ रहे थे, ठीक है, दस्त हो रहे थे, तो उन सब चीज़ों में बहुत अच्छा मतलब रिजल्ट मिला है, कंट्रोल हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
आपने जो जो ट्रीटमेंट मुझे बताया था।
अच्छा, और, और इससे पहले कोई डॉक्टर इलाज करता था, क्या करते थे पहले, कैसे मेरे जुड़ने से पहले?
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल करते थे वो, जिसके कारण तो मेरा बकरी चार चार बकरी मारा मेरा डेथ हो गया, जो कि का, काफी कॉस्ट का कॉस्टली बकरी था हमारा।
है।
सोलह हजार, सत्रह हजार, पंद्रह हजार, अठारह हजार ऐसे करके बकरी था।
अच्छा अच्छा बर अच्छा तो
और उस बच्चे भी, बच्चे के रख रखाव के बारे में सर आपसे परसों मैंने फिर जानकारी लिया था कि कैसे रखना है, तब ची, उन चीज़ों का भी सर अब मैंने फॉलो अप करना स्टार्ट किया है।
अच्छा। देखो मैंने आपको एक देखो देव भाई, मैंने आपको फ्री में काफ़ी दिन बताया था, नहीं बताया है?
अब देखते हैं सर कि कितना अच्छा रिजल्ट मिल पाता है बच्चे को। जी बिल्कुल बताया था सर।
इसके बाद कल मैं कल कल मैंने आप
मैंने तो कल आपसे शायद शाम में आपको कुछ भेजा, पाँच सौ रुपये भेजा था।
ठीक है, कल मैंने आपको बोला था कि मेंबरशिप लेना है, यदि अब और पूछना चाहते हैं और जुड़ना चाहते हैं, बोला था।
जी जी बिल्कुल, आपने बोला था सर कि रिलैक्स फील हो जाएगा फिर आप लेना।
कोई म... हाँ, कोई मलाल तो नहीं है कि विमल भाई ने पाँच सौ रुपया ले लिए हमारे?
जी जी जी।
कह रहे हैं कोई ऐसा तो नहीं लग रहा है कि पाँच सौ ज़्यादा ले लिए, इस तरह से ले लिए विमल भाई ने हमारे?
अरे सर पाँच सौ कौन सी बड़ी चीज है, पाँच सौ, पाँच सौ कौन सी बड़ी चीज है सर।
<laughs> नहीं, बहुत सा नहीं।
मेरे घर पे एक, एक बार डॉक्टर आएंगे ना और चार बकरी है ना, उसको ट्रीटमेंट करेंगे ना, पाँच सौ के हजार रुपये ले जाएंगे तीस बकरी में।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा भी है ना, जैसे किसी को ऐसा लग जाता है कि विमल भाई ने हमसे पैसा ले लिया, यार मैं किसी का पैसा ऐसा लेना नहीं चाहता हूँ। हाँ, आराम मिले तो ही।
नहीं सर देखिए पाँच सौ, अगर पाँच सौ सर मैंने किसी को, मैं बहुत आदमी को ऐसे दान में दे देता हूँ सर। आप हमारे से पाँच सौ जो लिए ना, मेरा कुछ भी नहीं लिए सर।
हम्म।
आज के डेट में पाँच सौ में जानकारी मिलना बहुत मुश्किल है, मैं तो ये समझ रहा हूँ।
वो भी साल भर के लिए।
वो भी सर साल भर, साल भर मतलब क्या कुछ भी नहीं है सर।
ओ
वो तो मुझे, मुझे जैसा लग रहा है, मैंने कल भी फील किया था आपके बारे में कि पाँच सौ रुपये मैंने अगर उनको दिया, वो उन्होंने मुझे सजेस्ट कर रहा है किया, एक महीने भी सजेस्ट किया ना, तो वो पाँच सौ सर पाँच हजार के बराबर है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि एक महीने अगर मैंने अपने बकरी को हंड्रेड परसेंट ध्यान दे के ट्रीटमेंट किया ना, तो एक महीने में मेरा सर सारा बकरी सुधर जाएगा। उसके बाद वो ऑटो ऑटो मोड में है कि खाना पीना खाएगी और स्वस्थ रहेगी। तो एक महीना अगर मैंने आपसे सजेशन लिया तो वो मैं, मेरा बकरी मतलब समझिए कि सर वो वहां से कंट्रोल होना स्टार्ट।
और एक तरीके की गुरु दक्षिणा भी हो जाती है, किसी से कुछ सीख रहे हैं कुछ दे रहे हैं तो अपना थोड़ा,
जी सर बिल्कुल बिल्कुल। देखिए फ्री में नहीं करना चाहिए। मैंने मैंने सर फर्स्ट बारे में आपको यही बोला था, लेकिन आपने तुरंत बोला कि नहीं पहले अपना बकरी आप ठीक कर लो फिर मुझे पैसा देना, पहले आप आप अस्थिर हो जाओ।
मैंने सब सबसे यही बोला है कि मुझे पैसा नहीं चाहिए, पैसा तभी चाहिए जब आपको लाभ मिलता है।
बिल्कुल सर।
वीडियो शूट कर रहा था, चलिए देव भाई ठीक है, बहुत लंबा वीडियो हुआ जा रहा है, तीन चार लोगों को मैंने कॉल में दिखा दिया है। एक लोग भाई का कमेंट आया था, अजय करके थे, कह रहे थे वीडियो जो है जानबूझ के बनाए गए हैं, वैसे समझा दिया गया है आपको ऐसा, इसलिए मैंने आपका जगह पूछा कहाँ पे करते हैं क्या करते हैं।
नहीं सर ऐसा नहीं, मैं बिहार से बांका जिला का रहने वाला हूँ सर, भागलपुर के जस्ट बगल में डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, उसी जिले का रहने वाला हूँ।
अच्छा ठीक ठीक है देव भाई, काम करिए, बैंक में होंगे, ठीक है।
हाँ okay sir, okay, thank you sir.
तो आप लोग देख सकते हो, ऐसा नहीं है कि लाभ नहीं मिलता है, लाभ मिलता है। और ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं लोगों को सिखा देता हूँ एक्टिंग करना कि ऐसा ऐसा बताना, ठीक है। क्या मैं बताने जा रहा था जेर के बारे में, शायद टॉपिक था अपना, कितना वीडियो हो गया है, सत्ताईस मिनट, वीडियो बहुत लंबा हो गया है। देखिए जेर के बारे में जानकारी दे देता हूं। बकरियों की क्या है, जेर अटक जाती है। किन बकरियों की जेर अटकती है? तो मोस्टली उन बकरियों की जेर अटक जाती है जो समय से पहले बच्चा दे देती हैं। जेर का न गिरना नंबर एक, जेर का ना गिरना। किन बकरियों की जेर नहीं गिरती है? समय से पहले बच्चा दे दिया। दूसरा, ऐसी भी बकरियों की जेर रुक सकती है जिन्होंने मेमने को तुरंत दूध नहीं पिलाया, यानी बच्चा देने के पंद्रह बीस मिनट बाद जो है दूध नहीं पिलाते, जो खीस नहीं पिलाते, खीस क्या उसको पीला दूध लिख देता हूं, ठीक है, कोलेस्ट्रम, पीला दूध बच्चे को नहीं पिलाया। तीसरा, ऐसी बकरियों की भी जेर अटक सकती है जिन जो बहुत अधिक कमजोर हैं, जिनको आपने सही से डाइट नहीं दिया।
चौथा, ऐसी भी बकरियों की जेर अटक सकती है जिनको आपने ठंडी तासीर की चीजें ब्याते समय खिला दिया, तो ये चीजें ध्यान रखना, ठंडी तासीर की चीजें नहीं देना, ठीक है, खिला दिया तो जेर अटक सकता है। ये इतने कारण जेर अटकने के होते हैं। सबसे प्रमुख जो कारण होता है वो रहता है समय से पहले बच्चा दे देना, बच्चा डाल देना, इस तरह की बकरियों में जेर अटक जाती है, नहीं गिरती है। इसका इलाज क्या करेंगे? यदि इस तरह की समस्या दिखती है, आपकी बकरियों की जेर अटक जाती है, इलाज क्या करेंगे? देखिए, जब भी बकरी समय से पहले बच्चा दे देती है, समय से पहले बच्चा दे दिया तो आपको दवा लेके आनी है एक्सापार। एक्सापार ये ना मिले तो ले आना हिम रोप, यूट्रोजन, प्लूटोन, इनमें से कोई एक दवा लानी है, ठीक है। जिन बकरियों की जेर अटक गई है या समय से पहले बच्चा डाल दिया है, इनमें से एक दवा लानी है। जैसे आप ले आए एक्सापार, आप ले आए तो इसको क्या करोगे, चालीस एम एल तुरंत देनी है, फिर चार पाँच घंटे तक वेट करना है। यदि चार पाँच घंटे के बाद भी जेर नहीं डालती है तो चालीस एम एल फिर देना है, ठीक है। दो बार ये दवा दे दोगे, आपकी बकरी जो है जेर डाल देगी। इसके बाद इस दवा को आप कितने दिन पिलाओगे, बीस एम एल दिन में एक बार, बीस दिन तक पिलाना है, पंद्रह से बीस दिन पिलाना है ये दवा एक्सापार जो लेके आओगे। जिन बकरियों ने समय से पहले बच्चा डाल दिया है, जिनकी जेर नहीं गिर रही है, उनको ये दवा देनी देनी है। यदि जेर नहीं भी अटकती है तो भी ये दवा देनी है, इतना आप समझ लो। अब ब्याने के बाद बकरी ब्याह जाती है, अच्छे से ब्याती है, बच्चे हो जाते हैं, तो जेर बकरी कितने दिन कितने देर तक वेट करना है, कम से कम चार पाँच घंटे तक वेट करना है। इतने में ही बकरी जो है जेर डाल देगी, नहीं डालती है तो यही जो दवा बताई ये उसको भी दे सकते हो। इससे पहले जो बकरियां नॉर्मल डिलीवरी हुई है और सब कुछ ठीक है, चाहते हो समय से अच्छे से जेर डाल दे, तो एक देसी तरीका आपको यह करना है। लेना है अरहर की दाल, सौ से डेढ़ सौ ग्राम के आसपास लेनी है। दूसरा लेना है मेथी दाना, ठीक है, ये आपको लेना है पचास ग्राम। तीसरा अजवाइन, ये आपको लेना है दस ग्राम। बकरी को ब्याते ही खिला देना है। जैसे ही बकरी ब्या जाएगी, ब्याने के दस मिनट बाद ये बकरी को खिला दोगे, बकरी आसानी से जेर जो है डाल देगी। एक देसी तरीका और है, ये सारी चीज़ें समझ लो, बहुत काम देंगी। बकरी पालन में अक्सर रहता है, इस समय बकरियां खूब ब्याह भी रही हैं, बकरी ब्याती है तो चलिए, ये वही भैया हैं जिनकी बकरियों को लाभ हुआ है। हेलो,
हेलो
हाँ जी बताएं भाई।
भैया, जो काल इंजेक्शन बतावत हो तो वो दे दिन है तो आराम है, फीवर उनका को नहीं है, सवेरे चेक किन रहा है।
हाँ हम्म
अब फोन आपका मिलावा रहा है लेकिन स्विच ऑफ बतावत रहा है।
असल बात का है, सुबह बहुत फ़ोन आते हैं ना, तो इसलिए बंद कर दिया था हमने।
अच्छा अच्छा अच्छा।
चलिए
तो इंजेक्शन बहुत देख पर ये टट्टी गाड़ी की नहीं, लेकिन वो पैंतीस तारीख नाक ताई आगा है लिलबिल लिलबिल।
ठीक है, बच्चन बच्चा है ना, बच्चा आ गए ना इस
हाँ बच्चे तो बकरी सब ठीक ही है।
बकरी सब ठीक है ना?
हाँ सब ठीक ही है, सब खाती हैं। तो कमजोरी वाला सिरप जो बताओ तो वह भरती है ना सवेरे।
ठीक है, आराम है,
हाँ आराम है,
खुशी हो,
खुशी है ना।
चलो ठीक है।
अब बच्चन का हाँ
ठीक, बच्चन का हम बताइबे, अबे हम एक वीडियो बनावे में लागन तो वीडियो बता बता देबे हैं।
अच्छा अच्छा।
आप क्या गांव कौन है?
हमारा अंगदपुर है, मधेपुरा के बगल में है,
अंगदपुर का जिला कौन सा लगता है?
फतेहपुर।
अच्छा, जिला हमारे फतेहपुर से हो हैं।
हाँ कंची तहसील है, खजुआ।
चलो
ब्लॉक है।
अच्छा, हम सोच रहे थे ये लगता होएगा कानपुर।
नहीं, अब आप तो भैया कहूँ गाँव है?
हमारा गांव है बकेवर के पास, बिंदकी बकेवर, हिम्मतपुर गांव है।
अरे तो हम तुम्हारे बगल के तो वहीं कहूँ दूरी है, हमसे खजुआ तीन तीन कोस है, नौ किलोमीटर।
अच्छा, हमारा आपका संपर्क हमको कैसे जानने लगे?
अब हम तुम्हारा वीडियो देख देख के तुम्हारा सब वीडियो डाउनलोड किए हैं, हम वही से तो जान गए।
अच्छा, वीडियो डाउनलोड किया था, तुमको ये नहीं पता था विमल भाई हमारे इधर के हैं?
हाँ, ये नहीं पता था हमको।
आज पता चल गया।
हाँ, बकेवर हम अक्सर आवत जात ना।
अच्छा, आना तो कभी घूम जाना हमारे फार्म पे, ठीक है?
ठीक है भाई,
ठीक। बच्चन के लिए हम अभी बताएंगे, थोड़ी देर में वीडियो शूट कर रहे हैं, क्या करना है आगे ट्रीटमेंट सब बताएंगे, ठीक है? पहले से तो आराम है कि ना, सही हो गए ना?
हाँ, आराम है, आराम है, दूध दूध पिया है, सब सुना है, फीवर कौन उनका नहीं है।
ठीक है, वो सब सही हो ही जाएंगे, परेशान ना हो, हमसे जुड़े हो तो घाटा एक पैसे का नहीं होएगा, ठीक है?
ठीक ठीक।
ठीक। तो आप लोग देख सकते हो ये कोई एडिटेड तो सिखाया हुआ नहीं है, जो लोग कहते हैं सिखा दिया, मैं देसी तरीका जो है कुछ बताने जा रहा था, क्या था? आ, हाँ, जे ये जो मैंने बताया कि ब्याते ही आपको ये दे देना है, इस ये दे दोगे तो बकरी जेर डाल देगी। गांव देहात से हो तो बांस का पत्ता भी दे सकते हो, ठीक है, थोड़ा सा पत्ता खिला दोगे उससे भी जेर डाल देती है। एक आपको काढ़ा बनाना है, ठीक है, ये आपको चार पाँच दिन चलाना है। यदि एक्सापार दवा नहीं लाते हो, दूर है, मेडिकल स्टोर नहीं जाना चाहते हो, घर का देसी इलाज करना चाहते हो, तो आपको काढ़ा बनाना है। क्या क्या लेना है आपको? लेना है अजवाइन पंद्रह ग्राम, दूसरा मेथी दाना पंद्रह ग्राम, तीसरा सौंठ पंद्रह ग्राम, चौथा गुड़ पचास ग्राम। इसको पानी में क्या करना है, काढ़ा बनाना है। ये काढ़ा जो है आपको सौ एम एल के आसपास, पचास से सौ एम एल के आसपास बकरी को पिला देना है, ठीक है। पहले दिन सौ एम एल पिला देना, बहुत ज़्यादा नहीं पिलाना है, छोटी बकरी है तो कम कर देना, नहीं तो पोंकने लगेगी, तो बहुत ज़्यादा नहीं पिलाना है। दिन में एक बार पिला दोगे, इससे भी जेर डाल देती है। यूट्रस की सफाई के लिए बहुत अच्छा है। और यहाँ पे यदि मेथी दाना की जगह में मिल जाता है बेलगिरी, बेलगिरी का पाउडर यदि मिल जाता है तो वो दे सकते हो, ठीक है, उसका भी बहुत बेहतरीन रिजल्ट है, वो पंद्रह ग्राम ये कर सकते हो। हाँ, इसका भी बहुत बेहतरीन रिजल्ट है। तो ये चीज़ें नोट कर सकते हो। इसको कितने दिन देना है? इसको कम से कम दस दिन बकरी ब्याने के बाद दस दिन चला देना है। अब जिस बकरी की जेर अटक गई है, मैंने बताया एक्सापार दवा देना है, एक्सापार दवा देने के बाद भी नहीं गिरी, आपने मेमने को जन्म के बाद दूध पिलाया, दूध पिलाने के बाद भी जेर नहीं गिरी। देखो दूध जरूर पिलाना है, दूध पिलाने से क्या होता है, एक हार्मोन्स रिलीज होता है, हार्मोन्स रिलीज होने पे वो जेर गिराने का काम करता है, ठीक है।
उसी का एक इंजेक्शन भी आता है, ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन आता है, वही हार्मोन्स जो है रिलीज होता है दूध पिलाने के बाद, तो उससे जो जेर जो है बकरियां डाल देती हैं, ठीक है। नहीं गिरती है तो चाहो तो डॉक्टर से पूछ के इंजेक्शन लगवा सकते हो, बाकी लगवाने की आवश्यकता नहीं है। मैं एक और तरीका बताता हूँ क्या करना है कि जैसे छः सात घंटा आपने देख लिया जेर नहीं गिरी, आपने एक सपार दवा वगैरह दे दिया, आपको क्या करना है, एक लकड़ी लेनी है, लकड़ी को जेर में ऐसे ऐसे लपेटना है, ठीक है। प्रैक्टिकल तरीका खुद किया हुआ है मैंने, हाँ शुरुआत में प्रॉब्लम मुझे भी आई थी तो मैंने किया, ऐसे ऐसे लपेटोगे, धीरे धीरे से खींचना है, दिन में तीन चार बार खींचोगे जेर निकल जाएगी। दवा वो जो एक सपार बताई है वो चलाते रहना है। और, और इसमें क्या है, ये सारा चीज़ मैंने बता ही दिया, और कुछ छूट रहा है जेर गिरने को लेकर, दूध बच्चे को पिलाई देना है, सारा चीज़ हो गया। एक चीज़ हाँ, आप लोगों का एक इसमें प्रमुख क्वेश्चन रहता है कि वो मैल डालती है, मैल जो है गंदगी कितने दिन, बीस पच्चीस दिन तक आती रहती है। बहुत सारे भाइयों का क्वेश्चन रहता है, विमल भाई हमने जो है बकरी को आ, हमारी बकरी बच्चा दिए दो दिन हो गए, अभी उसके पीछे से लाल लाल मैल आ रहा है। तो देखिए वो मैल जो है बीस पच्चीस दिन तक डालती हैं, उसकी सफाई के लिए ही मैंने दवाएं बताई हैं, ठीक है। तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है वो डालना। एक काम आप और कर सकते हो कि बकरी के पीछे जो मोबियल काला वाला होता है, ब्याह जाएगी तो इसके बाद उसको लगा देना है, क्योंकि वो मैल डालता है तो मक्खी कई बार बैठ जाती है, मक्खी बैठती है तो वहाँ पे कीड़े कर देती है, अंडे रख देती है, वहाँ पे अंडे होने की वजह से कीड़े पड़ जाते हैं। जैसे अभी पीछे जो उनको भाई साहब को फ़ोन किया था, उन्होंने बताया था बकरी के मुंह में छाले थे, वो कीड़े पड़ गए हैं। तो ये थोड़ा सा ये चीज़ें सीखनी होती हैं, बहुत कुछ मुझे सिखाना पड़ता है, लोगों को बताना पड़ता है इतना। और एक चीज़ ये, जिन भाइयों को मैं फ़ोन नहीं रिसीव कर पा रहा हूँ, ये आप समझ लो बहुत ज़्यादा फ़ोन आते हैं, समय नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। इतना ये क्लियर हो गया। एक इसमें देसी तरीका आपको और बता देता हूँ, जो गांव घर से हैं, जो तिल आता है, तिल का पत्ता, तिल का पत्ता आपको दो मुट्ठी पत्ता लेना है, उसको पीस लेना है, पानी में उबाल लेना है, उसका पानी भी पिला सकते हो, ठीक है। तिल का पत्ता उबाल के पानी पिला दोगे तो उससे भी बकरी जो है जेर डाल देती है। इतना क्लियर हो गया होगा। और कोई समस्या आती हो तो मेरे पास व्हाट्सएप कर सकते हो। और एक लास्ट में यही कहना चाहूँगा, जो लोग मेंबरशिप नहीं लिए हो, देखो एक आदमी कितनी हेल्प कर सकता है, यदि कुछ उसको लाभ होता है तो उसको भी बताने में मजा आता है, आपको पूछने में भी मजा आता है। क्योंकि आपने कुछ दिया है तो आपका भी ये रहता है कि चलो हम विमल भाई से जुड़े हैं तो कुछ पूछ लेते हैं, तो बहुत कुछ सीखोगे, ठीक है। bakri palan में आए हो तो मेंबरशिप वगैरह ले लो, बिल्कुल इतना कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा। सात सात आठ आठ हजार रुपया फूंक आते हो, हाँ, कुछ भी हेल्प नहीं मिलती है, बैक सपोर्ट नहीं मिलता, बैक बिना बैक सपोर्ट के जो है सही ट्रीटमेंट नहीं कर पाओगे। जो सोचो वीडियो देख के ट्रेनिंग के नाम पे हम सब कुछ कर लेंगे तो नहीं कर पाओगे, जिस दिन बीमारी आएगी उस दिन नहीं संभाल पाओगे।
मेंबरशिप के लिए मेरा नंबर है nine eight six eight three seven seven one six seven. Membership सिर्फ मुझे व्हाट्सएप करना है, ठीक है। जिसको मेंबरशिप लेना है सिर्फ व्हाट्सएप करेगा, मुझे फ़ोन नहीं करने हैं, ठीक। जिनका भी एक बकरी बीमार है, दो बकरी बीमार है, मुझे कंटिन्यू फ़ोन नहीं करना है। हाँ, यदि आप मेंबरशिप लेते हैं तो ये मेंबरशिप के लिए मैं नंबर दे रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल नंबर है, ठीक है। सारा दिन बजता रहता है तो मुझे भी इरिटेशन होता है, तो मैं सिर्फ उन लोगों को जोड़ रहा हूँ जो फार्म करते हैं, जो सीखना चाहते हैं। तो जुड़ना चाहो जुड़ सकते हो। चलता हूँ, फिर किसी टॉपिक पे आगे वीडियो लेके आऊँगा ट्रेनिंग का। Bye bye, have good day, thank you.